नमस्कार मित्रों, जय माता दी। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में और उनसे भी कई हजार गुना ज्यादा आज के इस ज्ञानवर्धक खास और महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्य में। वृश्चिक राशि वालों, आने वाले अगले 24 घंटे के भीतर आपकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा जबरदस्त बदलाव लेकर आ रहा है। जी हां दोस्त, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपके बंद किस्मत का ताला खुल चुका है और अब आपकी तरक्की देकर लंगड़ा भी नाचने लगेगा, वह भी एक पैर फर्जी। हां मैं प्यारे मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपके जीवन में एक बहुत बड़ी जबरदस्त खुशखबरी दस्तक दिवाली पैसा दौड़कर अब आपके पास आएगा। आपने बिल्कुल सही सुना, धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपका पूरा इतिहास ही बदल जाएगा। जी हां, क्योंकि धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से अब आपकी किस्मत वाली जी, अगर आप भी सोच रहे हैं कि हमारे जीवन में खुश सुनहरे पल कब आएंगे जिसकी आपको बरसों से इंतजार थी, तो अब आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आपका वह सपना सच होने वाला है जी। क्योंकि धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी की आशीर्वाद से अब आपको अपार सफलताओं की प्राप्ति होगी, सुख समृद्धि धन दौलत की बरसात होगी। बता दें कि आने वाले अगली 24 घंटे के भीतर आपकी किस्मत के सितारे कुछ ऐसा चमत्कार करने जा रहे हैं जिसकी आपने कभी कल्पना। दोस्तों, माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपका भाग्य ऐसा चमकेगा कि आपको अपने जीवन काल में कभी पीछे मुड़कर देखने की आवश्यकता नहीं होगी। जी हां दोस्तों, आप हमेशा से सोचते थे कि आपको कब वह मौका मिलेगा जब आप बैठे-बैठे बहुत बड़ा दौलतमंद इंसान बन जाएंगे, बहुत बड़ा अमीर हो जाएंगे। तो मेरे प्यारे, तो यह खुशखबरी सिर्फ आपके लिए दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपकी किस्मत का दरवाजा पूरी तरह से खुल चुका है। अब आपकी मेहनत रंग लाएगी। जी हां, वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको वह बात बताने जा रहे हैं, वह उपाय बताने जा रहे हैं जो कि धान की देवी माता रानी लक्ष्मी जी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकती है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे छोटी से छोटी चीज आपके जीवन में बड़ा बदलाव ला सकती है और कैसे आपकी राशि जुड़े ग्रह नक्षत्र इस समय आपके लिए सब कुछ आसान बना रहे हैं। मेरे प्यारे साथियों, क्या आप तैयार हैं अपने जीवन को बदलने के लिए, अपने जीवन में चार चांद लगाने के लिए? क्या आप जानना चाहते हैं वह खास बातें जो जीवन भर धन और समृद्धि का आनंद दे सकता है? तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना। विस्तार से आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले माता लक्ष्मी जी के सभी सच्चे भक्त एक साथ मिलकर वीडियो को लाइक कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में 3 बार जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी का नारा लगा दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद आप और आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा, तो आप जरूर लिखिएगा।
चलिए मेरे प्यार मित्र, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आने वाले अगले 24 घंटे के भीतर तीन जगहों से होगा भारी धन लाभ। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना, क्योंकि अगले 24 घंटे के भीतर आपकी राशि वालों की कुंडली में होगा बहुत बड़ा उलटफेर, जिससे कि आपको मिलेगी इतिहास की सबसे बड़ी खुशखबरी। दोस्तों, आपका तो भाग्य ही चमक जाएगा, अब आपका तो जीवन ही बदल जाएगा। जी हां, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पांच बड़ी खुशियां आपके घर के दहलीज पर आकर खड़ी हैं और बेसब्री से आपका इंतजार कर रही है, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। वीडियो बहुत ही महाभाग्यशाली है। धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी आपकी राशि वालों के ऊपर अब धन की वर्षा करने वाले हैं। जी हां, क्योंकि माता लक्ष्मी जी आपके ऊपर मेहरबान हो चुके हैं, जिससे कि अब आपकी राशि वालों की कुंडली में बन रही है मां धन लक्ष्मी योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग, सौभाग्यवान योग, धन लक्ष्मी प्राप्ति योग, दो राजयोग और एक धन योग बन रहा है। और साथ में मेरे प्यारे मित्रों, नौकरी योग भी है, जिसमें कि यूं कहें यह समय आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली समय साबित होने वाला है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी की आशीर्वाद से अब आपको वह सब कुछ मिलने वाला है जिनका आपको काफी दिनों से इंतजार था और जिसके आप हकदार हैं। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बताना चाहेंगे कि जो आपने कभी सोचा नहीं होगा वह अब आपके साथ होने वाला है, क्योंकि माता महालक्ष्मी जी की आशीर्वाद से आपके घर में खुशियों की बरसात होगी। जी हां, अगले 24 घंटे के भीतर पांच बड़े सुख आपको प्राप्त होने वाला है, क्योंकि यह जो समय है, यह समय आपकी राशि वालों के लिए बहुत ही परिवर्तनशील समय रहने वाला है। तो मेरे प्यारे मित्रों, किस प्रकार यह समय आपके रहने वाला है, कौन कौन सी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाली है, कौन कौन से बड़े लाभ होने वाले हैं, वही सब हम आज की इस वीडियो में जानेंगे। वीडियो बहुत ही खास है और संपूर्ण वीडियो ग्रह गोचर पर आधारित है, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि पूरे पांच वर्षों बाद ऐसा सुनहरा मौका आपके जीवन में आया है, जिससे कि आपको अपने जीवन काल में पांच बड़ी खुशखबरी मिलेगी और दो से तीन जगह से भारी धन लाभ होगा, क्योंकि माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके भाग्य का दरवाजा खुल चुका है। अब आप अपने जीवन काल में बहुत तरक्की करोगे, खूब सारा धन दौलत रुपया पैसा कमाओगे और जिन लोगों के घर में आर्थिक तंगी चल रही थी उन लोगों को भी अब छुटकारा मिलेगा। जी हां, क्योंकि ग्रह गोचर यह दर्शा रहे हैं कि आप लोग जितना अपने जीवन में खोया था उससे कई गुना ज्यादा आपकी राशि वालों को मिलने वाला है। जी हां, धन, स्वास्थ्य, नौकरी, भाग्य, प्रेम, सभी चीजों में अब परिवर्तन देखने को मिलेंगे, क्योंकि अंतरिक्ष के ग्रहों की विशेष कृपा आपके ऊपर होने वाली है।
जी हां दोस्तों, अब आपका समय शुरू हो चुका है, इसलिए अब आपको अपने जीवन काल में प्रचंड सफलता मिलेगी। जी हां, पूरे मोहल्ले में आपका नाम गूंजने वाला है, सब जगह आपका ही चर्चा होने वाला है। इतना भाग्यशाली समय आपकी राशि वालों के जीवन में आ चुका है। पूरा वीडियो देखना, सब कुछ विस्तार से बताएंगे और आज केवल नसीब वाला ही वीडियो को देख पाएगा। जी हां, जिनकी किस्मत होगी अच्छी वही इस मौके का लाभ उठा पाएगा, क्योंकि ऐसा मौका सबको नहीं मिलता है, केवल नसीब वालों को ही ऐसा मौका मिलता है। अगले 24 घंटे के भीतर 5 अच्छी खबर मिलेगी, क्योंकि धन लाभ के साथ साथ नौकरी के भी योग बने हुए हैं, इसलिए बड़ा धन लाभ तो होगा ही, साथ ही साथ नौकरी भी मिलेगी। जिन जातकों नौकरी की चाह है उनकी चाहत अब पूरी होने वाली है। जी हां, क्योंकि इस समय सफलताओं से भरा रहने वाला है। इस समय आपकी राशि वालों के लिए गोल्डन समय चल रहा है। आपकी आर्थिक स्थिति, आपकी वित्तीय स्थिति में सुधार होने वाला है और बहुत बड़ा धन लाभ आपको होने वाला है। मेरे प्यारे मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सबसे पहले आपकी आर्थिक परेशानियां खत्म होने वाली हैं। गरीबी और दुख दरिद्रता का नामो निशान मिटाने वाला है। जी हां, गरीबी और दुख दर्द आपके घर का रास्ता भूल जाएगा। ऐसी तरक्की और कामयाबी आपको मिलेगी, क्योंकि धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी की विशेष कृपा आपके ऊपर बन चुकी है और वह अब अपना आशीर्वाद आपके ऊपर बरसाएंगे। अब आपके घर में सुख शांति की बरसात होगी, क्योंकि अगले 24 घंटे के भीतर बड़ा बदलाव, बड़ी खुशखबरी। जी हां दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि स्वयं एक शक्ति ने आपका हाथ पकड़ लिया है। अब आपको कभी गिरने नहीं देंगे और लोग चाहकर भी आपको गिरा नहीं पाएंगे। इतना जरूर ध्यान रखिएगा। खुद से ज्यादा भरोसा किसी के ऊपर मत करना, वरना आपको बहुत बड़ा झटका लग सकता है, बहुत बड़ा धोखा मिल सकता है। क्योंकि गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि भरोसा अगर खुद पर रखो तो ताकत बन जाती है और दूसरों पर रखो तो कमजोरी बन जाती है। आप कब सही थे इसे कोई नहीं याद रखना, लेकिन आप कब गलत थे इस सब याद रखते हैं। यहां कोई किसी का खास नहीं होता है। आप किसके लिए क्या कर रहे हैं ये बिल्कुल भी मायने नहीं रखता है। वक्त से ज्यादा जिंदगी में अपना और पराया कोई नहीं होता। वक्त अपना होता है तो सब अपने होते हैं और वक्त पराया हो तो अपने भी पराये हो जाते हैं लोग। अगर आपकी निंदा करें तो करने देना, निंदा से घबराकर अपने लक्ष्य को ना छोड़े, क्योंकि लक्ष्य मिलते ही निंदा करने वालों की राय बदल जाती है। इसलिए लोगों की बातों का परवाह मत करना, क्योंकि लोगों को बदलने में वक्त नहीं लगता है।
लोग अमरूद खरीदने वक्त भी कहते हैं कि मीठे हैं ना, लेकिन बाद में उसे नमक लगाकर कहते हैं। तो यह है दुनिया की हकीकत, दुनिया की सच्चाई। आप जिस पर अपना आंख मूंद कर भरोसा कर रहे हैं वही आपका सबसे बड़ा गद्दार बन जाता है, वही आपका सबसे बड़ा दुश्मन बन जाता है। इसलिए खुद से ज्यादा भरोसा कभी भी एक दूसरे पर मत करना। अगर बात समझ आ रही हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। आपकी मेहनत और प्रयास रंग लाने वाली है। बस आप अपना प्रयास ऐसे ही जारी रखें, सफलता और कामयाबी दौड़कर आपके पास आएगी। सितारे कहते हैं कि अल्प प्रयास से ही आपके सारे बिगड़े काम बनने लगेंगे, सारे अधूरे काम करने लगेंगे और उन कामों में भी आपको सफलता मिलने लगेगी जिन कामों को आप अपनी तरफ से व्यर्थ मान चुके थे। जी हां, और आपके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी यहां है कि धान की देवी माता रानी लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से अब आपके कर्जों से मुक्ति मिलने वाली है। जी हां, पुराने सभी कर्ज खत्म होंगे। दोस्तों, मेहनत जारी रखें, बड़ी सफलता मिलने के योग्य बन रहे हैं, क्योंकि इस समय अवधि में ग्रह गोचर काफी अनुकूल बन रही है। ग्रह नक्षत्र में परिवर्तन, माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद, इसलिए एक प्रकार से यूं कहें कि चारों दिशाओं से आपको लाभ ही लाभ होने वाला है। दोस्तों, अब आप हो जाइए तैयार, क्योंकि प्रभु श्री राधा रानी जी के आशीर्वाद से खुल गए आपके बंद किस्मत के सभी दरवाजे। जी हां दोस्तों, स्वयं प्रभु श्री राधा रानी जी ने रख दिए आपके सर पर अपने हाथ। अब आने वाले समय में आपकी किस्मत बदल कर रहेगी। दोस्तों, अब दुश्मन तो क्या दुनिया का कोई भी ताकत आपकी किस्मत को बदलने से ही नहीं रोक सकता, क्योंकि प्रभु श्री राधा रानी जी का सीधा आशीर्वाद आपके ऊपर पड़ चुका है। अब आपके जीवन काल से सभी दुख दर्द समाप्त होने वाले हैं। मेरे प्यारे मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि श्री राधा रानी जी के आशीर्वाद से आपको जो चीज मिलने वाला है वह चीज किसी हीरे मोती से कम नहीं होगी। जी हां, प्रभु श्री राधा रानी जी के आशीर्वाद से अब आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। आप भगवान के प्रति बहुत ही श्रद्धा, विश्वास, पूजा पाठ, भगवान के ऊपर अपने विश्वास कायम रहने दे। आप कभी अपने विश्वास को टूटने नहीं दिया। वह फल अब आपको आने वाले 24 से 36 घंटे के अंदर में मिलेगा। जी हां दोस्तों, सिर्फ अपने विश्वास को कायम रहना है। और दोस्तों, आपने बहुत सालों से भगवान के लिए आपने मन्नत मांगी है, जो भगवान आपके जीवन काल में चमत्कार किया है, आज तक किसी के ऊपर नहीं किया है कि ऐसा चमत्कार मेरे साथ शिव भगवान कर देगा। यह आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। दोस्तों, सिर्फ आपको करना होगा यह एक उपाय, और आप देखेंगे कि आपके जीवन काल में सभी सपने पूरे होते। जी हां दोस्तों, ब्रह्मा विष्णु महेश जी चले आपकी राशि में, अब आपकी तो चांदी ही चांदी है। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, अब आपकी तो किस्मत ही चमक जाएगी, क्योंकि दोस्तों अंतरिक्ष के तीन बड़े देवता ब्रह्मा विष्णु महेश जी चमत्कार पे चमत्कार करेंगे। दोस्तों, अब कुंडली का सारा गणित बदलने वाला है। जी हां दोस्तों, आपकी तीन बड़ी इच्छाएं ब्रह्मा विष्णु महेश जी पूरा करने वाले हैं। दोस्तों, जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि भगवान ब्रह्मा विष्णु महेश जी के आशीर्वाद से कालसर्प योग, अमृत सिद्ध योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, राजयोग और धन योग बन रहा है, जिससे कि दोस्तों आपकी जिंदगी में हड़कंप मच जाएगी। जी हां दोस्तों, दोस्तों कहीं ना कहीं किसी ना किसी माध्यम से आपके जीवन में धन की वर्षा होगी। धन दौलत से पूरा घर आपका भरने वाला है, देवों के देव भगवान महादेव जी के आशीर्वाद से। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, जो नसीब वाला होगा, जो किस्मत वाला होगा, वही इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखेगा और जो घमंड करेगा, नजरअंदाज करेगा, वह आगे जाकर बहुत पछताएगा। जी हां दोस्तों, क्योंकि दोस्तों भगवान श्री हरि विष्णु जी, भगवान ब्रह्मदेव जी और भगवान महादेव जी के आशीर्वाद से आज का दिन आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली समय साबित होने वाला है। क्योंकि दोस्तों अंतरिक्ष के तीन बड़े देवता भगवान ब्रह्मा विष्णु महेश जी आपकी राशि में जा रहे हैं। ऐसी खुशखबरी आपको प्राप्त होगी, ऐसी गुड न्यूज आपको मिलेगी जो कि दोस्तों अगले सात जन्मों तक आपको नहीं मिला होगा और ना ही मिलने वाला है। तो तैयार रहना। जी हां दोस्तों, यह समय से अनेकों प्रकार के लाभ, अनेकों प्रकार की बड़ी बड़ी सफलता आपको मिलने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कौन कौन सी परीक्षाएं पूरे होने वाली है, कौन कौन सी बड़ी सफलताएं मिलने वाली है। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे, शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिएगा। बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरियों के बारे में बताने वाले हैं और साथ ही साथ कुछ पहलुओं पर सावधानियों के बारे में भी बताने वाले हैं। लेकिन उससे पहले यदि आप भगवान शिव जी के सच्चे भक्त हैं, भगवान शिव जी को सच्चे दिल से मानते हैं, तो आप सर्वप्रथम वीडियो को लाइक कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय का जयकारा जरूर लगाएं। दोस्तों, आपकी गरीबी और दुख दर्द का अंत होगा। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, अब पलटेगी आपकी किस्मत, क्योंकि दोस्तों आपकी कुंडली में एक ऐसा महासंयोग का निर्माण हुआ है जो कि दोस्तों इस महासंयोग के कारण आपकी जिंदगी में चार चांद लगने वाली है। जी हां दोस्तों, जो इसे नहीं देखेगा वह बेवकूफ से भी महाबेवकूफ होगा, क्योंकि ऐसा मौका हर रोज और सभी को नहीं मिलता है। दोस्तों, अब भगवान श्री हरि विष्णु जी के आशीर्वाद से चार बड़ी खुशखबरी आपके जिंदगी में आने वाली है। जी हां दोस्तों, खुशखबरी ऐसी होगी कि सुनकर लंगड़ा भी नाचने लगेगा। दोस्तों, आज की है संपूर्ण वीडियो ग्रह गोचर पर आधारित है। वीडियो का निर्माण करते समय हमारे गुरुजी ग्रह गोचर के साथ साथ पूरी कुंडली विश्लेषण करते हैं, फिर उसके बाद बहुत मेहनत से वीडियो तैयार करते हैं। तो दोस्तों, अपने इन गुरुजी के मेहनत के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर प्रदान करें दोस्तों।
देख लो अपनी किस्मत का कमाल। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा धमाका होने जा रही है। दोस्तों, एक प्रकार से यूं कहे तो पूरे पचास हजार की संपत्ति आपके हाथ लगने वाली है। जी हां, क्योंकि दोस्तों अब चमत्कार से भी बड़ा महाचमत्कार होगा और आपकी जिंदगी का बहुत बड़ा तोहफा मिलने जा रही है। दोस्तों, बात कई बड़ी खुशखबरी आपका बेसब्री से इंतजार कर रही है। अगर मजाक समझने की गलती करोगे तो जिंदगी भर पछताओगे। इसलिए दोस्तों, मजाक समझने की बिल्कुल भी गलती मत करना। दोस्तों, विधाता का खेल जब शुरू होता है तो जिंदगी में चार चांद लग जाती है। अब आपका जीवन फूलों की तरह खेलने वाला है। जी हां दोस्तों, कैलाश पर्वत के स्वामी देवों के देव महादेव जी आपकी जिंदगी में चार चांद बताएंगे। जी हां, क्योंकि दोस्तों दो बड़े देवता का आशीर्वाद सीधा सीधा अब आपको प्राप्त होने वाला है। कैलाश पर्वत के स्वामी देवों के देव महादेव जी और मां पार्वती जी आपकी कुंडली में विराजमान हो चुकी है। जी हां, जो कि बहुत बड़ा चमत्कार देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, अपने सब्र की बांध को टूटने मत दीजिएगा, दिल थाम कर बैठिए और आज की यह वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। जिस चीज के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, शायद इसे सुनने के लिए आपकी आंख और कान दोनों तरस गए होंगे। जी हां दोस्तों, इंतजार का समय अब खत्म हो चुका है। आप मंजिल के बहुत करीब आ चुके हैं, बस थोड़ा सा और मेहनत करना है, सफलता आपके कदम चूमेगी। जी हां दोस्तों, दोस्तों ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सौ परसेंट सटीक भविष्यवाणी करेंगे हम। आपको अपना थोड़ा सा समय निकालकर वीडियो को अंत तक देखना पड़ेगा। अगर आप अंत तक देख लिए तो दोस्तों हम आपको यकीन दिलाते हैं कि आज आपको मालामाल होने से कोई नहीं रोक पाएगा, क्योंकि वीडियो में कुछ सावधानियां भी हैं जो आपको बरतनी है, जरूरी बातें हैं जिसे आपको ध्यान में रखनी है और बीच-बीच में समाधान है। तो कुल मिलाकर आज की है वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, खुशखबरी सुनकर आपको बहुत बड़ा झटका लगेगा। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि यह समय से भगवान शनिदेव और धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी आपको बहुत बड़ी खुशखबरी देने वाले हैं। अपने मन को बिल्कुल शांत रखकर इस मौके का लाभ उठाइए गा, क्योंकि दोस्तों आने वाला यह जो समय है आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली समय रहने वाला है। यह समय जो भी ग्रहों की स्थिति बनने वाली है, ग्रहों में जो भी बड़े बदलाव होने वाले हैं दोस्तों, यह आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ रहने वाला है। जी हां, लेकिन आपको इसका लाभ कैसे मिलेगा, किस तरह से आपको इसका लाभ उठाना है, किस तरह से आप इस समय का सदुपयोग करते हैं, यह जानना आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। जी हां, क्योंकि यह समय से आपके जीवन में वह खुशखबरी दस्तक देने वाली है जिस खुशखबरी के लिए आप तरस रहे थे। जी हां, लेकिन ईश्वर ने आपकी प्रार्थना सुन ली है दोस्तों। अब सब कुछ ईश्वर की मर्जी से होगा।
पर जब ईश्वर की मर्जी से होगा तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल शांत होकर चुपचाप किसी कोने में बैठकर देखना है कि आखिरकार जिंदगी में चल क्या रहा है, क्योंकि ईश्वर का जब निराला खेल शुरू होता है तो हम और आप कुछ भी नहीं कर सकती, चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, भगवान की महिमा महान है। दोस्तों, आज के दिन को आप कभी नहीं भूलोगे, जिंदगी भर तक याद रखोगे, क्योंकि दो बड़े देवता एक साथ आपको कुछ ऐसी खुशखबरी देने वाले हैं जिससे आप खुशी से झूम उठोगे। जी हां दोस्तों, लेकिन दोस्तों यह समय से आपको कुछ विशेष बातों को भी ध्यान में रखना होगा कि कहीं जाने अनजाने में आपसे कोई गड़बड़ी ना हो जाए, कोई गलती ना हो जाए, नहीं तो फिर इस मौके का फायदा आपको नहीं मिल पाएगा। तो चलिए जानते हैं यह समय से आपको कौन सी विशेष बातों को ध्यान में रखना होगा, आपकी लव लाइफ में कौन से मोड़ आने वाले हैं, आपके कैरियर बिजनेस में कौन से बदलाव होने वाले हैं, आपके रोजी रोजगार में किस तरह से वृद्धि होने वाले हैं, संकटों से किस तरह आपको छुटकारा मिलेगा, क्या करने से दुश्मन आपके ऊपर हावी नहीं हो पाएंगे और कौन से उपाय करने से आपकी बेरोजगारी की समस्या दूर होगी। सभी बातों के ऊपर विस्तार से चर्चा करेंगे और सभी जानकारियां देंगे जो कि ग्रह गोचर पर आधारित है। दोस्तों, आने वाले जो समय होंगी, यह समय से भगवान आपसे प्रश्न भी होंगे और आपको अच्छे फल मिलेंगे। जी हां दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आपकी बेसब्री से इंतजार का फल मिलने वाला है। काफी समय से आपके घर में वाद विवाद, कलह क्लेश, लड़ाई झगड़े हो रहे थे तो वह भी दूर होने वाली है और आपको छुटकारा मिलने वाला है। साथ ही बेरोजगार लोगों के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है कि अब उनकी बेरोजगारी की समस्या भगवान शनि देव जी के आशीर्वाद से दूर होने वाले हैं। जी हां, उसके लिए आपको बस छोटा सा उपाय करनी है। इस उपाय में आपको पैसा नहीं लगाना है और ना ही आपका कोई पूंजी खर्च होगा। आपको करना है क्या कि सच्चे दिल से मंगलवार या फिर शनिवार के दिन हनुमान जी को पूजा करनी है और मंदिर में जाकर साफ सफाई करें। शुद्ध घी का दीपक जरूर चलाएं और 7 बार हनुमान चालीसा पढ़ें। इसके बाद देसी घी से बने चूरमे का भोग लगाएं। इससे भगवान श्री राम जी भी प्रसन्न होंगे और हनुमान जी प्रसन्न होंगे। इस उपाय को करने से मात्र कुछ ही दिनों में आपकी जिंदगी से बेरोजगारी की समस्या धीरे धीरे दूर होने लगेगी और कलह क्लेश से भी आपको छुटकारा मिलने लगेगा, क्योंकि यह सब नकारात्मक ग्रहों की वजह से होता है। यदि आप बराबर हनुमान जी की पूजा आराधना करने लगेंगे, सुबह उठकर उनका नाम लेने लगेंगे, तो नकारात्मक ग्रहों का असर ना आपके जीवन में होगा और ना ही आपके घर में होगा। दोस्तों, भगवान ब्रह्मा विष्णु महेश जी के आशीर्वाद से अब तक का सबसे अच्छा समय रहने वाला है।
आज का दिन। जी हां दोस्तों, क्योंकि आज कई बड़े राज्यों, कई बड़े धन योग का निर्माण हो रहे हैं। तीन बड़े देवता आपकी राशि में जा रहे हो। खुशखबरी सुनकर सीना फूलकर आपका 26 इंच चौड़ा हो जाएगा। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि कल से आप सभी के जीवन काल में जो बड़े चमत्कार होने वाले, जो बड़ी महत्वपूर्ण बदलाव होने वाले हैं, यह आपकी होश उड़ा देगी। जी हां, परंतु दोस्तों हम आप सभी को बता दें, आज की है वीडियो आप भूल से भी मिस मत कीजिएगा और वीडियो में बताई गई हर एक बातों को कान लगाकर ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि दोस्तों एक गौ माता आपके घर पर आने वाली है। जी हां, बता दें, ये गौ माता कोई और नहीं बल्कि धन की देवी माता लक्ष्मी जी हैं। जी हां, और यह गौ माता आपके घर इसलिए आने वाली है क्योंकि धन की देवी मां लक्ष्मी जी आपके ऊपर मेहरबान हो गई है, आपके ऊपर प्रसन्न हो गई है। जी हां, जो महत्वपूर्ण परिवर्तन आप सभी के जीवन काल में दिखाई देने वाला है, देखकर आपकी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी हां, लेकिन बिल्कुल ही शांत होकर देखना, क्योंकि यह समय आपको कुछ महत्वपूर्ण बातों को भी ध्यान में रखना अति आवश्यक है, जो कि आगे इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो कृपया करके अंत तक देखिएगा। जी हां, बता दें, अब आपकी वह सपना पूरे होने वाले हैं जिन सपनों के लिए आप दिन रात मेहनत करते थे और यहां तक भगवान से मन्नतें मांगते थे, वह सपना अब आपके पूरे होने वाले हैं। जी हां, क्योंकि दोस्तों समय का पहिया अब घूम चुका है और अब समय का महाखेल शुरू होगा। सबको मौका मिलेगा अपने अपने किस्मत आजमाने का। जी हां दोस्तों, एक कहावत तो आपने सुना ही होगा कि होशियारों के लिए इशारा काफी। जी हां, भगवान के इन संकेतों को समझो। तीन बड़ी गुड न्यूज आपकी जिंदगी बदल देगी। जी हां, क्योंकि परमात्मा ने आपके लिए खुशियों का पैगाम भेजा है। यह गुड न्यूज आपको प्राप्त होने वाला है। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, कोई बेवकूफ ही होगा जो इसे नहीं दिखेगा, क्योंकि स्वयं परमात्मा जी ने भेजा है आपके लिए तीन तीन बड़ी गुड न्यूज। जी हां, एक साथ तीन बड़ी बड़ी गुड न्यूज आपको प्राप्त होने वाला है और इसे प्राप्त करके आप खुशी से अपने घर के आंगन में, गली मोहल्ले में नाचने लगोगे। जी हां, परमात्मा ने ऐसा शुभ संकेत किसी को आज तक नहीं दिया होगा। जी हां, बता दें, भगवान ब्रह्मा जी के आशीर्वाद से होने जा रहा है बहुत बड़ा धमाका। जी हां, आने वाले एक सप्ताह के भीतर आप करोड़पति बन जाओगे। जी हां, और मैं इस बात को पूरे दावे के साथ लिखकर देता हूं, क्योंकि आपका नाम की बहुत बड़ी लॉटरी लग चुकी है।
मेरे प्यारे मित्रों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, स्वयं परमात्मा जी ने दे दिया है आदेश जो कि बहुत ही जल्द आपका जीवन बदलने वाला है। दोस्तों, आज की इस खास महत्वपूर्ण कार्यक्रम में हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। इस वीडियो में हम आपको वह सारी जानकारियां प्रदान करेंगे जिन्हें जानना आपके लिए बहुत ही आवश्यक है। जी हां, बता दें, आप परमात्मा जी के दिल में बस चुके हैं और इस दिन आपको इतना बड़ा लाभ होगा, इतनी बड़ी खुशखबरी मिलेगी कि आप कभी भूल नहीं पाओगे। जी हां, आज की संपूर्ण वीडियो नक्षत्रों के चाल के आधार पर बनाया गया है। बस आप अपना थोड़ा सा समय दें और इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें। वीडियो के मध्य में हम ऐसे बात बताए हैं, ऐसी जानकारियां दिए हैं जिन्हें जानकर आपकी होश उड़ जाएंगे। जी हां दोस्तों, कुबेर जी ने दे दिया करोड़पति बनने का शुभ संकेत। जी हां, अब आने वाले समय में आपके पास घर भी होगा, गाड़ी भी होगी, पैसे भी होंगे और बांग्ला भी होगा। और सबसे खास बात यह है, उस बंगले में ऐसो आराम की जिंदगी होगी। जी हां, अब आप पूरे ठाट बाट से आराम की जिंदगी जियोगे। जी हां, बिल्कुल राजाओं की तरह एक प्रकार से यूं कहे तो राजा भी अब आपके सामने हाथ फैलाएंगे। दरअसल आपकी जानकारी के लिए हम आपको बता दें, आप बहुत जल्द करोड़पति बनने वाले हो, क्योंकि आप करोड़पति बनने के राह पर चल पड़े हो। जी हां, किस्मत का तो साथ मिलेगा ही, साथ ही साथ भगवान का भी साथ मिलने वाला है, जिससे कि अब आपकी तो चांदी ही चांदी है। जी हां मेरे प्यारे मित्रों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आपकी कुंडली में ऐसा महासंयोग बन रहा है, इसके बारे में आपको पता भी नहीं होगा। जी हां, और इस राज को राज ही रहने देना, आप सिर्फ आम खाइए, गुठलियां मत गिनिए। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बताना चाहेंगे, भगवान कुबेर महाराज जी का ऐसा चमत्कार देखकर आपके दुश्मनों की हवा टाइट होने वाली है। जी हां, जो जो लोग आपसे जलते हैं उन सभी को कह देना, तुम जलते रहो आज की तरह और हम ऐसे खेलते रहेंगे गुलाब की तरह। जी हां, अभी तो आपकी शुरुआत है, आगे आगे देखते रहना। भगवान कुबेर जी आपको क्या क्या देते हैं, लेकिन खुद को शांत रखना। जी हां, चाहे कुछ भी हो जाए, अहंकार को अपने अंदर जागृत मत होने देना, वरना भगवान तो दूर की बात है, किस्मत भी आपका साथ नहीं देने लगेगा। जी हां, क्योंकि भगवान जब खुश होते हैं तो खाली झोली होने में भी देर नहीं लगता है, और अगर भगवान नाराज हो गए तो भरी झोली खाली होने में भी देर नहीं लगता है। और यह बात आप अच्छी तरह से जानते हो। बात समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय कुबेर महाराज, जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें। दोस्तों, आपकी जिंदगी में लेकर आ रहा है बहुत बड़ा बदलाव। जी हां, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, दोनों हाथों से पैसा बटोरने का समय आ गया है, लेकिन हो जाइए सावधान, क्योंकि आपकी मेहनत पर कोई और हक जमाने का प्रयास करेगा, कोशिश करेगा, लेकिन भगवान का दिया कोई छीन नहीं सकता। जी हां, क्योंकि भगवान जो भी देते हैं वह आपके अच्छे कर्मों का क्रेडिट देते हैं। जो आपके नसीब में है वह तो आपको मिलकर ही रहेगा, उसके लिए चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आज पैसे को संभल कर खर्च करें। सितारों के अनुसार आज आप बिना किसी बात के काफी खर्च कर सकते हैं। अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो काफी बड़ी रकम आज आपसे खर्च हो सकती है। आज विवादों और टकराव से बचना ही बेहतर होगा। स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी नहीं होगी और आप बाहर घूमने का आनंद ले सकते हैं। आज आपको खांसी और जुकाम हो सकता है। ये अपनी व्यक्तिगत साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें। ये अपने हाथ खाने से पहले खासकर और वैसे भी कई बार धोएं। या अगर संभव हो तो आज आराम करें, जिससे आप हो सकने वाली किसी बीमारी की आशंका से बच सकें। आय नियमित और गहरी नींद लेना न भूलें, इससे आपको स्वस्थ रहने में काफी मदद मिलेगी। आज एक दिन आपके लिए बहुत खास होगा। आपको अपने मन की बात बताने का मौका मिल सकता है, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि आपके मुंह से कुछ ऐसा न निकले जिसके लिए बाद में आपको पछताना पड़े। अपनी बात छोटे और अर्थपूर्ण तरीके से पूरी करें। आपको अपने पार्टनर से खुलकर बात करने के और भी मौके मिलेंगे। जो बात आपके मन में कई दिन से है उसे सामने आने दें। कुछ समय से अपने कार्यालय में आप काफी अच्छा काम कर रहे हैं और ये खूबी आज आपको अपने मालिक की नजरों में काफी ऊपर उठाएगी। पदोन्नति भी आपका इंतजार कर रही है, परंतु आपके सहकर्मियों की द्वेष एवं जलन आपका मन खराब कर सकती है। यह आपके लिए एक मुश्किल चुनौती की तरह है और आपको इस बात का ध्यान रखना है कि ये चीज आपके मन और मस्तिष्क पर बुरा प्रभाव न डाले। आप सच्चे और ईमानदार लोगों से मिलना पसंद करते हैं, लेकिन आज आपकी मुलाकात उनसे होगी जो मुखौटे लगाए रखते हैं। उन्हें पहचानने की कोशिश करें। आपसे जल्दी फैसले लेना समय की मांग रहेगी। किसी भी फैसले को अंतिम रूप देने से पहले अच्छी तरह सोच लें और फैसले लेने तक कोई भी अन्य काम न करें। आप पिछले कुछ समय से स्वास्थ्य के मामले में काफी सख्त दिनचर्या का पालन कर रहे हैं। आपको अब इसका लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। अगर आपने अपने खान पान में कुछ परिवर्तन किया है तो आपको आज इसके कारण अपने स्वास्थ्य में विशेष सुधार दिखाई दिखाई देगा। इससे आपको अपने स्वास्थ्यवर्धक रूटीन पर बने रहने की प्रेरणा मिलेगी। आप इन अच्छे नतीजों को देखकर अपनी शारीरिक व्यायाम को और भी बढ़ाएंगे।
अगर मौजूदा संबंधों में वो अपनापन आप महसूस नहीं कर रहे हैं तो भी अपने मन को सकारात्मक रखें। आपका साथी अपने प्रेम की भावनाओं को उसी तरीके से व्यक्त नहीं कर रहा है जिस तरह से आप व्यक्त करते हैं। ये समय किसी को चोट पहुंचाए बिना आगे बढ़ने का समय है। आप लोगों से मिले, समारोह में जाए और हो सकता है कोई साथी आपको मिल जाए जो आपके दिल को समझेगा। आप विनम्र और कोमल रहे। कुछ आश्चर्य आपका इंतजार कर रहे हैं। यह आपके लिए एक महान दिन है। आप दूसरों को अपने विचारों और अवधारणाओं को पेश करने के लिए इस अवसर का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। हो सकता है कि आपकी मासूमियत और ईमानदारी व्यंग्य और आक्रामकता के रूप में लोगों को लगे क्यों कि लोग आपसे ज्यादा परिचित नहीं हैं। इसीलिए सावधान रहे, क्योंकि हो सकता है स्थितियां उस अनुपात में आपका साथ न दें। आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा और बहुत से लोग आपको आपकी दयनीय स्थिति से निकालने के लिए हाथ बढ़ाएंगे, लेकिन आप इस स्थिति में किसी और की गलती की वजह से फंसे हैं। अब की बार ऐसे लोगों से सावधान रहें। आज आपको अपनी जीत का जश्न मनाना चाहिए। आप आज ध्यान से उन परिवर्तनों के बारे में सोचेंगे जो आपको अपनी जीवन शैली में और बेहतर स्वास्थ्य के लिए अपने भोजन में करने हैं। ताजा हवा में सांस लेने के लिए सुबह शाम सैर पर जाइए। इससे आपके शरीर में खून का संचार बढ़ेगा और हार्ट स्ट्रोक्स की आशंका काफी हद तक कम हो जाएगी। आज आप सामाजिक होने के बारे में सोच रहे थे, लेकिन आप ऐसे किसी आदमी की ओर आकर्षित होंगे जिसकी प्राथमिकताएं और रुचियां आपसे मेल खाती हैं। इस नए रोमांटिक साथी के साथ आप बेहद खुश महसूस करेंगे। हालांकि कुछ समय के बाद आपको यह सब बकवास लगने लगेगा और आप इससे बाहर आना चाहेंगे। अभी अकेले होने के इस दौर में अपने पार्टनर को प्यार करने के बेहतर तरीकों के बारे में सोचें। आज किसी भी परीक्षा में उतरने के लिए अच्छा दिन नहीं है। हालांकि अगर आप परीक्षा में बैठ रहे हैं तो किसी नकारात्मक विचारों को अपने पास न आने दें। आप आगे बढ़े और आपकी शक्ति और सकारात्मकता आपकी कुंडली से किसी भी नकारात्मक प्रभाव से लड़ सकती है। आज पैसे उधार न दें क्योंकि आपको धोखा मिल सकता है। बड़ी राशि उधार देने से बचे। दिन की शुरुआत उलझन से होगी। आज कोई आध्यात्मिक प्रवृत्ति वाला व्यक्ति आपके बचाव में आएगा, आपका मार्गदर्शन करेगा। आप उसकी नेक सलाह मान सकते हैं। आज किसी तीर्थ की यात्रा भी कर सकते हैं। दोपहर बाद दिन अच्छा गुजरेगा, दोस्तों के साथ समय बीतेगा। ऐसा लगता है जैसे आप अपने बनाए फिटनेस कार्यक्रम के अनुसार चल पाने में खुद को असमर्थ पा रहे हैं। चिंता न करें, आप जल्द ही अपनी पुरानी शेप वापस पा लेंगे। इसके अलावा आपकी सेहत भी अच्छी है। इसके लिए बस वैसे ही उत्साही बने रहने की जरूरत होगी जैसे आप इस समय हैं।
पिछले कुछ समय से आपकी त्वचा पर टेन आ गया है, इसीलिए इसे फलों के अर्क से रगड़ कर साफ कर लें। आप अचानक अपने भीतर काफी आत्मविश्वास महसूस करेंगे और आपको अपने रोमांटिक संबंध के मामले में भी अपनी अलग पहचान को समझने की जरूरत है। आपको यह समझ आने लगेगा कि मर्यादित सीमाओं से वास्तव में संबंध में और मर्यादा और सम्मान आता है। आप पहली बार अपने आप से ये सीमाएं लागू करने की सोचेंगे। इस बारे में आपकी सोच काफी स्पष्ट है कि आपको अपने रिश्ते में क्या नहीं चाहिए। कुछ दिनों से आपके कार्य क्षेत्र में चीजें आपके अनुसार नहीं चल रही थी, परंतु अब कुछ सुधार आने की उम्मीद है। माहौल मस्ती का है। आपकी मुलाकात काफी आकर्षक व्यक्ति से हो सकती है। आप उसके साथ यादगार समय बिताएंगे। सितारे आपके पक्ष में हैं। यह आदमी आपका काफी करीबी बन सकता है। अभी के लिए अपनी काम संबंधी सभी चिंताओं को एक तरफ रख दें और इस खास आदमी के साथ खास समय के एक एक पल का आनंद लें। आपको कई नई बातें भी पता चलेंगी। आज कार्य क्षेत्र में आप किसी गलतफहमी का शिकार हो सकते हैं, लेकिन अपने सहकर्मियों की आलोचना न करें। आप ग्रहों के प्रभाव की वजह से तनाव और गुस्से में आ सकते हैं और आप इसकी भड़ास अपने सहयोगियों पर निकाल सकते हैं। इसकी वजह से आपके कार्यस्थल में अनावश्यक और अतिरिक्त तनाव पैदा होगा और यहां तक कि वह आपके स्वास्थ्य को भी प्रभावित कर सकता है। अतः इसे आप दूर रहने का प्रयास करें। संचार कुशलता आपकी विशेषता है। आप किसी दोस्त या करीबी से आज कोई ऐसी बात बांटना चाहेंगे जो आप काफी लंबे समय से सोच रहे हैं। आज अपने गुस्से और निराशा को बाहर निकलने दें। बात करते हुए कोई समाधान भी मिल सकता है, लेकिन बातें दिल खोलकर करें। दिन के अंत में कोई चौंकाने वाली खबर मिल सकती है। आप उठकर कुछ कर दिखाने के जोश से भरे हुए हैं, लेकिन आप जैसे ही शुरुआत करेंगे आपका मूड अपने करीबी लोगों के खराब व्यवहार से खराब हो जाएगा। फिर भी सामाजिक मुद्दों के कारण अपनी सेहत को प्रभावित न होने दें। आपको आने वाले दिनों में काफी तनाव का सामना भी करना है, इसीलिए किसी भी स्थिति के लिए तैयार रहें और खुश रहें। तर्क और झगड़े में आज आपका दिन जा सकता है। अपने साथी के साथ आज किसी भी मुद्दे को उठाने से बचें। अगर एक व्यक्ति बोलना बंद करे तो झगड़ा अपने आप रुक जाए। इस समय शांत रहे, कोमल और प्यार का व्यवहार रखे। अपने साथी के तर्क को समझे और उसके वितर्क में कुछ भी न बोले। अपने साथी का ध्यान उन खुशनुमा पलों की तरफ ले जाएं जो आपने साथ बिताए थे। दिन थोड़ी सी क्षति पहुंचाकर खत्म होगा।
आज के दिन आपको अपने सहकर्मियों के साथ सतर्कता बरतनी जरूरी है। कुछ तर्क वितर्क और विवाद के कारण आपके दफ्तर का माहौल खराब हो सकता है, इसलिए बेफालतू के वाद विवाद से अपने को बचा कर रखें। आज के दिन कुछ क्षेत्रों में उच्च अधिकारियों से आपके विचार अलग हो सकते हैं। हालांकि धातु या कृषि उत्पाद में निवेश आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। आज के दिन आपसे बहुत सारी अपेक्षाएं रहेंगी। आप अपने वर्तमान घर या नौकरी में बदलाव का फैसला ले सकते हैं। कशमकश में न रहें, बदलाव होना अच्छा ही रहेगा। आपको किसी ऐसे आदमी से बात करके अप्रत्याशित सहायता मिल सकती है जो चुपचाप आपकी भलाई चाहता रहा है। आज आपको यह अनुभव होगा कि खुश रहना काफी हद तक शारीरिक स्वास्थ्य पर निर्भर करता है और अगर आप अपनी सेहत के लिए हानिकारक आदतों में लगे रहे तो आप किसी भी चीज का आनंद नहीं ले पाएंगे। आज का दिन उन बदलावों को दिनचर्या में शामिल करने के लिए बहुत अच्छा है जो आपको फिट रहने के लिए जरूरी हैं, इसीलिए आज ही उन्हें अपनाने का संकल्प लें। यह समय प्यार और रोमांटिक जीवन को लेकर गंभीर होने के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। आपको यह महसूस हो जाएगा कि अब आपको सिर्फ फ्लर्ट करने में कोई रुचि नहीं रह गई है। इसकी बजाय आप आप कोई परिपक्व सोच वाला गंभीर पार्टनर तलाश करने की कोशिश करेंगे। आप अपने भविष्य पर इन संबंधों के पर डीडीएचने वाले प्रभाव के बारे में भी सोचना शुरू करेंगे और लंबे समय के संबंध बनाने की दिशा में पहला कदम भी उठा सकते हैं। आज आपके समान हित के लोगों या एक समान व्यवसाय करने वालों के साथ वार्तालाप होगी। आपको इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए एवं दूसरों को बढ़ावा एवं प्रोत्साहित करना चाहिए ताकि बदले में वे भी आपको समर्थन दें। आपको उन लोगों से ज्यादा उम्मीद नहीं करनी चाहिए क्योंकि चीजें धीरे धीरे खुलती है और लोगों को नई वस्तु या व्यक्ति पर भरोसा करने में समय लगता है। आपकी प्रवृत्तियां आज काफी सक्रिय रहेंगी और आपको उनकी सुनकर ही आज आगे बढ़ाना चाहिए। यहां तक कि अगर आपके आसपास हर किसी की राय अलग है तो भी आप उनकी ना सुनकर अपने ही मन की सुने। आपके लिए शायद अभी यह कर पाना काफी मुश्किल होगा, लेकिन आपको इसका लाभ मिलेगा। आपको अपनी आंखें और कान खुले रखकर अपने रास्ते में आने वाले अवसरों को पकड़ देखना है। आप काफी लंबे समय से सही शेप में नहीं है, लेकिन अगर आप कुछ दिन से एक्सरसाइज नहीं कर पाए हैं तो इसका यह मतलब नहीं है कि आप यह कभी नहीं कर सकते। कोई आपके आसपास ऐसा है जो नकारात्मकता फैला रहा है, इसी से आप पर बुरा असर पड़ डी डी एच रहा है। अपने संबंधों को भी कुछ समय दें और इस बीच अपनी ऊर्जा का प्रयोग अपने भले के लिए करें।
आज आप यह समझने की शुरुआत करेंगे कि आप और किसी के कहे पर नहीं चलेंगे और अपने संबंध में कुछ स्वस्थ सीमाओं का पालन हमेशा करेंगे। आपको यह समझना चाहिए कि आपको अपने सबसे बड़े शुभचिंतक को भी अपने लिए फैसले लेने की छूट नहीं देनी है। अपनी खुद की राय का सम्मान करना चाहिए। आप इसकी तरफ पहला कदम उठाइए। लोगों की नजरों में आपका सम्मान खुद ब खुद बढ़ जाएगा। अगर आपने हाल ही में कोई परीक्षा दी है तो आपको सकारात्मक परिणाम प्राप्त हो सकता है। आपको कड़ी मेहनत और समर्पण का फल मिलेगा। आप आज वित्तीय योजना के बारे में जानेंगे। निवेश करने से पहले सही योजना पर अपने मित्रों और सहयोगियों से सलाह लें। प्रस्ताव आपके लिए अच्छा साबित हो सकता है। आपका दिन ऑफिस में अच्छा रहेगा।